नमस्कार मित्रों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, अगर आपने चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आने वाली हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहे। मित्रों, आज हम आपके सामने बड़ी खबर के साथ आए हैं जो आपको कर देगी हैरान। कांग्रेस सत्ता पर काबिज होने के बाद अब एक और जीत हासिल कर दी है, यह है रामगढ़ से। चलिए मित्रों, राजस्थान के मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत एवं राजस्थान के उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट जी राजस्थान में सत्ता में काबिज होने के बाद उन्होंने रामगढ़ में पहली परीक्षा पास की, यानी काबिज साजिब खान को जिताकर उन्हें अच्छा महसूस हुआ। और ये भी सत्ता के बाद ये बताया जा रहा है कि सत्ता के बाद यह कांग्रेस सरकार की पहली जीत है और कांग्रेस सरकार यानी श्री अशोक गहलोत एवं सचिन पायलट ने इसे पास कर लिया है। श्री अशोक गहलोत राजस्थान में विधानसभा चुनाव के बाद चर्चा में रहे हैं क्योंकि उनकी जीत इतनी सराहनीय रही जो आज तक कोई नहीं बता सका, क्योंकि उनकी जीत के पीछे बहुत बड़ा कारण है। और एक और बड़ा एक कारण है जिसे भोले किसान उसे समझ लिया कि ये काम हमारा हो गया, वो है कर्ज माफी को लेकर। केंद्र सरकार यानी राहुल गांधी जी ने जब राजस्थान में आकर तीन राज्यों का कर्ज माफ करने का बोला था तो वहाँ राजस्थान के किसान भोले भाले किसान होते हैं, आपको पता ही है, तो वो भोले भाले किसान भोले बन गए और उनके अंगुलियों में चले गए। फिर क्या होना था, राजस्थान में सरकार आनी थी, वो आ गई। कांग्रेस की सरकार विधानसभा चुनाव में आने के बाद श्री अशोक गहलोत को ये जीत सराहनीय मिली और उसके बाद उनकी ये पहली परीक्षा है जो रामगढ़ में हुई है और साजिब खान को जो जीत मिली है उसके पीछे बड़ा कारण रहा है। तो हम आपको इसका परिणाम बता दें तो परिणाम बहुत, जीत का जो परिणाम होता है वो आपको ही पता है, या तो एक वोट से हो, होता है या फिर काफ़ी ज़्यादा वोटों से होता है। तो बारह हज़ार वोटों से साजिब खान को जीत हासिल हुई और श्री अशोक गहलोत ने खुशी जताई और सचिन पायलट यानी राजस्थान के उप मुख्यमंत्री के रूप में जाने जाने वाले सचिन पायलट ने अशोक गहलोत को हार्दिक बधाइयाँ दी। तो धन्यवाद। अगर मित्रों आपने चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आने वाली हर खबर आपके मोबाइल में रहेगी। धन्यवाद मित्रों, मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक बने रहिए आप हमारे साथ।